Hello students, welcome back to Magnet Brains Hindi. मैं आज आपका फिर से स्वागत करती हूं मैग्नेट ब्रेन्स के हिंदी मीडियम चैनल पर, और साथ ही साथ हर बार की तरह ये आशा भी करती हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और साथ ही साथ अपने आप का ख्याल रख रहे होंगे। ख्याल के अंतर्गत आपको पता है ना, नियमित रूप से दिनचर्या का पालन करना, सही समय पर सोना, सही समय पर जागना और साथ ही साथ अपने स्वास्थ्य का एकदम ध्यान रखना, ताकि हम रहेंगे स्वस्थ और मस्तिष्क रहेगा एकदम एक्टिव, जिससे हम अपने कार्यों को भली भांति पूरा कर पाएंगे। और जब कार्य पूरे अच्छे से हो जाते हैं तो मन को कितनी खुशी हो जाती है। अर्थात ये जो है ना इंटरलिंक्ड होते हैं, जब मन अच्छा होता है तो कार्य अच्छा होता है और जब कार्य अच्छा हो जाता है मन और अच्छा हो जाता है। इसी तरह से हमें हमेशा प्रसन्नचित भाव के साथ अपने सभी कार्यों को करना होता है, तभी हमारे आसपास का वातावरण भी एकदम खुशनुमा हो जाता है। आज जिस चैप्टर की बात हम करने जा रहे हैं वो आपको बहुत मजा आने वाला है उसमें। तो पहले मैं बता दूं आपको कि मैग्नेट ब्रेन्स के माध्यम से आपको हर एक विषय के सब्जेक्ट, जो भी विषय के वीडियोस हैं वो 100% फ्री प्राप्त होते हैं, है ना, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स है भारत का नंबर वन प्लेटफॉर्म जो कक्षा सातवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन के साथ साथ सभी प्रकार की कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के वीडियोस भी 100% फ्री प्रोवाइड करता है, जैसे कि NTSC, olympiad, IIT, JEE, NEET, UPSC, bank, insurance, JAIIB, CAIIB, RRB, SSB, सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस आपके फेवरेट चैनल द्वारा आप 100% फ्री देख सकते हैं। और एक और बात कि 100% फ्री देखने के साथ साथ कोई टाइम लिमिटेशंस नहीं है कि आप सिर्फ इतने बजे से इतने बजे तक वीडियोस देख सकते हैं या फिर आप सिर्फ दो घंटे ही वीडियो देख सकते हैं। अनलिमिटेड टाइम, हाँ बिल्कुल 24/7 आप हमेशा कभी भी जब आपको लगे कि चलो अब पढ़ाई करते हैं, जरा अच्छे से समझा जाए, तो जस्ट टाइप मैग्नेट ब्रेन्स, और हिंदी में देखना है अपने सब्जेक्ट्स को तो just type Magnet Brains Hindi. Hindi में आपको सभी सब्जेक्ट्स हिंदी मीडियम में मिल जाएंगे। ओके, चलो तो अब चलते हैं इस वीडियो की तरफ। क्या आपको कुछ दिखाई दे रहा है? क्या आपको ये वाद्य यंत्र या म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट पता है ये क्या है? आज हम इसी के बारे में तो चर्चा करने जा रहे हैं। आपकी पाठ्य पुस्तक गोधूलि का पार्ट 11 शुरू करने जा रहे हैं। नाम है naubatkhane mein ibadat. अब naubatkhane mein ibadat क्या होता है, नौबत खाना क्या होता है, इबादत क्या होती है? इबादत अर्थात प्रार्थना, प्रेयर। जिस तरह से हम प्रार्थना करते हैं उसी तरह से इबादत की जाती है। naubatkhane mein ibadat, यही जानेंगे आप। लेखक यतीन्द्र मिश्र जी द्वारा रचित इस पाठ के माध्यम से आप शहनाई जैसे शाने या आ, जो वाद्य यंत्र हैं, सुशिर वाद्य यंत्र, उनमें जो शहंशाह की उपाधि मिली है वो शहनाई को ही मिली जाती है। और साथ ही साथ जब भी कोई पवित्र कार्य होते हैं, जैसे वैवाह का संपन्न होना या और भी जो पवित्र कार्य होते हैं, उसमें शहनाई अवश्य बजाई जाती है, क्योंकि ये बहुत ही पवित्र वाद्य यंत्र माना जाता है।
इस पाठ के बारे में किसकी चर्चा करेंगे? उस्ताद बिस्मिल्लाह खां, जिन्होंने अपने जीवन के 80 बरस, जी हाँ 80 बरस सिर्फ और सिर्फ शहनाई को समर्पित किए। और साथ ही साथ ना केवल उन्होंने अपने एरिया या अपने प्रदेश और ना केवल भारत बल्कि संपूर्ण विश्व में भारत का नाम रोशन किया शहनाई वाद्य यंत्र को बजाकर। 80 बरस की सुर साधना, सोचो आप 80 बरस कितना समय होता है। उसके बाद भी वो हमेशा रियाज करते रहते थे, प्रैक्टिस करते रहते थे और उनका यही कहना था कि अभी मेरे सुरों में कुछ कमी है और वो अपने खुदा से हमेशा यही इबादत करते थे कि हे खुदा मुझे सुर बख्श दे और सुरों में ऐसी तासीर पैदा कर कि सुनने वालों की आंखों से अनगढ़ आंसू निकलने लगे। अर्थात उनकी जो शहनाई के प्रति श्रद्धा थी, उनका जो समर्पण भाव था, वो सीधे श्रोताओं के दिल तक पहुंचता था। यतीन्द्र मिश्र जी द्वारा रचित इस पाठ को आप बहुत ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा। और उससे पहले हम चलते हैं लेखक के बारे में जानने के लिए। तो आ जाइए मेरे साथ, एक बार फिर से मैं आप सभी का स्वागत करती हूं Magnet Brains Hindi में। और अब हम जानते हैं लेखक यतीन्द्र मिश्र जी के जीवन के बारे में। नमन करते हैं हम हिंदी के सभी साहित्यकारों का जिन्होंने अपनी लेखनी के माध्यम से, अपने विचारों के माध्यम से, अपने समर्पण भाव के माध्यम से हिंदी भाषा को एक नई दिशा प्रदान की और हिंदी भाषा का परचम संपूर्ण विश्व में फहराया। हर एक हिंदी के साहित्यकार, चाहे वे कवि हों, चाहे रचनाकार हों, निबंधकार हों, उपन्यासकार हों, हर एक ने अपनी अपनी कला और समर्पण भाव के साथ हिंदी को संपूर्ण विश्व में प्रसिद्ध किया। आज रचनाकारों के माध्यम से, चाहे वो इतिहास हो या कोई भी पौराणिक कथाएं हों, उनकी कलम के माध्यम से या विचारों के माध्यम से ही हम जान पाते हैं कि पुरातन क्या था या प्राचीन काल क्या था या इतिहास में क्या था। ये सब जानकारी हमें मिलती है रचनाकारों के माध्यम से। ओके, तो अब हम जानते हैं यतीन्द्र मिश्र जी के बारे में। ध्यान से सुनिएगा, मैं प्रश्न भी पूछूंगी बीच में। ओके, यतीन्द्र मिश्र जी का जन्म सन 1977, कब हुआ था? 1977, 1977 में अयोध्या उत्तर प्रदेश में हुआ। उन्होंने लखनऊ विश्वविद्यालय लखनऊ से ही हिंदी भाषा और साहित्य में एमए किया। <clears throat> वे साहित्य, संगीत, सिनेमा, नृत्य और चित्रकला के जिज्ञासु अध्येता हैं। ठीक है, हम बहुत लकी हैं कि हम उनको अभी भी पढ़ रहे हैं, मतलब अभी पढ़ रहे हैं और साथ ही साथ वे रचनाओं में अभी भी निरंतरता प्रदान किए हुए हैं। तो देखिए, लखनऊ से ही उन्होंने हिंदी से एमए किया, साथ ही साथ उनका रुझान किस तरफ है? साहित्य, संगीत, सिनेमा, नृत्य और चित्रकला के जिज्ञासु अध्येता भी हैं।
वे रचनाकार के रूप में मूलतः एक कवि हैं, अर्थात अब ये तो एक चैप्टर है जो कि गद्य विधा में लिखा गया है, है ना, व्यक्ति चित्र के बारे में लिखा गया है, परंतु वे कवि हैं, कविताएं भी लिखते हैं। उनके अब तक तीन काव्य संग्रह यदा कदा, अयोध्या तथा अन्य कविताएं और ड्योढ़ी पर आलाप प्रकाशित हो चुके हैं। कलाओं में उनकी गहरी अभिरुचि है। आर्टिस्टिक, बिल्कुल कलाकार कहते हैं ना कि कोई भी व्यक्ति जो एक कला में निपुण है वो सिर्फ एक ही कला में निपुण नहीं होता, उसके पास कई कलाओं का जादू होता है, क्योंकि वो है ही कलाकार। वो जिस तरफ अपने आप को आ, आगे बढ़ाएगा उसी तरफ वो अपने आप के प्रदर्शन के साथ साथ अपने आप का इंटरेस्ट भी जता देगा या दिखा देगा, और उसमें वो कला उभर कर हम सबके सामने भी आ जाएगी। इसका ही परिणाम है कि उन्होंने प्रख्यात शास्त्रीय गायिका गिरिजा देवी के जीवन और संगीत साधना पर एक पुस्तक गिरिजा लिखी। भारतीय नृत्य कलाओं पर विमर्श की पुस्तक है देवप्रिया, जिसमें भरतनाट्यम और ओडिसी की प्रख्यात नृत्यांगना सोनल मानसिंह से यतीन्द्र मिश्र का संवाद संकलित है। आपने नाम अवश्य सुना होगा, भरतनाट्यम की प्रसिद्ध जो हैं, है ना, आपने जरूर इनका नाम सुना होगा सोनल मानसिंह जी का। तो इन्होंने आ, उस पर भी आ, लिखा है, उन पर जीवन पर आधारित। और साथ ही साथ यतीन्द्र मिश्र ने स्पिक मेके के लिए विरासत 2001 के कार्यक्रम के लिए रूपंकार कलाओं पर केंद्रित पत्रिका थाती का संपादन किया है। संप्रति वे अर्धवार्षिक पत्रिका साहित्य का संपादन भी कर रहे हैं। यतीन्द्र मिश्र ने रीति काल के अंतिम प्रतिनिधि कवि द्विज देव की ग्रंथावली का यह संपादन भी किया है। उन्होंने हिंदी के प्रसिद्ध कवि कुंवर नारायण पर केंद्रित दो पुस्तकों के अलावा हिंदी सिनेमा के जाने माने गीत गुलजार की कविताओं का संपादन यार जुलाहे नाम से किया है। वाओ, कि ना केवल वे रचनाएं करते हैं बल्कि व्यक्ति और जो भी प्रसिद्ध कलाकार हैं, जो भी महान विभूतियां हैं, उनके जीवन से संबंधित भी रचनाएं करते हैं। लिखा है ना यहाँ पर। फिर है यतीन्द्र मिश्र को अब तक भारत भूषण अग्रवाल पुरस्कार, भारतीय भाषा परिषद युवा पुरस्कार, क्योंकि आप सोचिए ना 1977 में जन्म हुआ है उनका, ओके, राजीव गांधी राष्ट्रीय एकता पुरस्कार, रजा पुरस्कार, हेमंत स्मृति कविता पुरस्कार, ऋतुराज सम्मान आदि कई पुरस्कार प्राप्त हो चुके हैं।
उन्हें केंद्रीय संगीत नाटक अकादमी नई दिल्ली और सराय नई दिल्ली की फेलोशिप भी मिली है। वाओ, क्या बात है। उन्होंने अपनी कला के माध्यम से, अपनी रचना के माध्यम से अपनी पहचान चारों तरफ सूरज के प्रकाश की तरह बिखेर दी है, जिसको परिचय की कोई आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि सूरज नहीं कहता ना, अरे आओ ना मुझे देखो, देखो मैं आ गया, देखो मैं आ गया। जब सूरज चमकता है तो तिमिर का अपने आप नाश हो जाता है, अर्थात जैसे ही सूर्योदय होता है अंधकार समाप्त हो जाता है और अपनी वो पहचान चारों दिशाओं में बिखेर देता है। उसी प्रकार से एक कलाकार जब अपनी आ, मतलब अपने आप को सामने लाता है तो वो अपने गुणों, प्रतिभाओं के माध्यम से हम सबके सीधे दिलों तक जाता है। naubatkhane mein ibadat प्रसिद्ध शहनाई वादक भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खां, ठीक है, पर रोचक शैली में लिखा गया व्यक्ति चित्र है। इस पाठ में बिस्मिल्लाह खां का जीवन, उनकी रुचियां, अंतर्मन की बनावट, संगीत की साधना आदि गहरे जीवन अनुराग और संवेदना के साथ प्रकट हुए हैं। बहुत ध्यान से सुनना कि ये जो पाठ है ना उस्ताद बिस्मिल्लाह खां पर आधारित, इसमें उन्होंने बड़े ही अच्छे अंदाज में बिस्मिल्लाह खां, या फिर हम तो सिर्फ यही कहेंगे कि उस्ताद बिस्मिल्लाह खां के जीवन से संबंधित उन्होंने हर एक पहलू को उजागर करने का प्रयास किया है। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी बताया है कि किस कोई भी व्यक्ति जब ऊंचाइयों पर पहुंचता है ना तो वो यूं ही नहीं पहुंच जाता, उसके पीछे उसकी मेहनत, उसकी लगन, उसका समर्पण भाव सब कुछ शामिल होता है। वो अपना तन मन धन सब कुछ पूर्ण रूप से समर्पित कर देता है, तब कहीं जाकर किसी को ऊंचाइयां प्राप्त होती हैं। और हम सबको जो दर्शक होते हैं उनको क्या लगता है, अरे वाह यार, ये तो बड़ी जल्दी सफलता पर पहुंच गया, इसको लगता है किसी का साथ मिला होगा, या मतलब वही ना कि लगता है किसी ने इसको ऊंचाई पर पहुंचाया है, ये तो अभी यहां था, ये वहां कैसे पहुंच गया। <laughs> तो ये सारी जो बातें हैं वो मेहनत पर आधारित होती हैं। मेरी बात एक ध्यान से सुनना और हमेशा याद रखना कि पहचान से मिला काम कुछ समय के लिए रहता है। ध्यान से सुन लेना प्लीज। पहचान से मिला काम कुछ समय के लिए सीमित रहता है, लेकिन काम से मिली पहचान हमेशा हमेशा के लिए रहती है। अर्थात हम जो काम कर रहे हैं, हम जिस भी फील्ड में हैं, अभी आप विद्यार्थी हैं, हम टीचर्स हैं, ठीक है। आगे चलकर आप भी अपने अपने लक्ष्यों की ओर जाएंगे, अपनी अपनी एक पहचान बनाएंगे, अपने सेल्फ एस्टीम का निर्माण करेंगे जो कि अभी से है। फिर आप जिस भी फील्ड में जाएंगे उसमें बेहतर से बेहतरीन किस तरह से हुआ जा सकता है उस पर हमेशा केंद्रित रहिएगा, क्योंकि कार्य तो सभी करते हैं, लेकिन कोई करता है बस काम पूरा हो जाए और कोई कहता है नहीं मुझे ये कार्य पूरा भी करना है और बहुत अच्छे से पूर्ण करना है। तो ये जो बहुत अच्छा वाला जो सेंटेंस है ना कि कार्य सभी करते हैं, कुछ काम हो जाता है, कुछ बहुत अच्छे से होता है, तो हमें कार्य करना भी है और वो भी बहुत अच्छे से करना है। अब यहाँ पर देखिए, शहनाई तो बहुत लोग बजाते होंगे, लेकिन उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का नाम ही क्यों विश्व भर में प्रसिद्ध है, है ना। इसी तरह से जीवन यापन में या किसी भी फील्ड में, खेल जगत देखें या अभिनय की दुनिया में जाएं या फिर हम शिक्षा के क्षेत्र में जाएं या राजनीति के क्षेत्र में जाएं, हर एक क्षेत्र में कार्य तो बहुत लोग करते हैं, लेकिन चमकते बहुत कम लोग हैं, ठीक है। और चमकते वही हैं जो मेहनत के साथ, पूरी श्रद्धा भाव के साथ, समर्पण भाव के साथ अपना काम करते हैं। <clears throat> अब देखिए यहां पर लिखा है कि उन्होंने इस पाठ में प्रसिद्ध शहनाई वादक भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खां पर रोचक शैली में लिखा गया व्यक्ति चित्र है। व्यक्ति चित्र समझते हैं किसी एक व्यक्ति, मतलब महान व्यक्ति ऑफ कोर्स, किसी एक व्यक्ति पर आधारित उनके बचपन से लेकर उनकी सफलता तक का सफर, ठीक है। इस पाठ में बिस्मिल्लाह खां का जीवन, उनकी रुचियां, अंतर्मन की बनावट, संगीत की साधना आदि गहरे जीवन अनुराग और संवेदना के साथ प्रकट हुए हैं। यह बात आती है शहनाई वादक, तो क्या आप सबने शहनाई तो देखी होगी, है ना, शहनाई देखी होगी ना, कि जो शहनाई रहती है वो बहुत ही आ, एक ऐसा वाद्य यंत्र है जो अभी आपने देखा होगा अवश्य, जिसमें तरह तरह की आ, मतलब जैसे बांसुरी भी रहती है और बहुत सुंदर तरीके से यहां से उसको फूंका जाता है। और वाद्य यंत्र या सुशिर वाद्य यंत्र किसको कहते हैं? जो वाद्य यंत्र फूंक कर बजाए जाते हैं उन्हें सुशिर वाद्य यंत्र कहा जाता है, ठीक है। और यहाँ जो एक होती है रीड, रीड है ना, ऐसे आपने शहनाई वालों को देखा होगा, पूरी धुन, पूरी लीन, एकदम समर्पण भाव के साथ वो उसी में डूब जाते हैं। और जब फूंक कर बजाए जाने वाले जो वाद्य यंत्र रहते हैं उनको क्या कहते हैं? सुशिर वाद्य यंत्र। यदि आपसे कोई पूछे कि सुशिर वाद्य यंत्र क्या है, तो आप कह देना सुशिर वाद्य यंत्र होते हैं जो वाद्य यंत्र या जो भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट फूंक कर बजाए जाते हैं, जैसे बांसुरी, शहनाई, जो फूंक कर बजाए जाते हैं उनको सुशिर वाद्य यंत्र कहा जाता है। ओके, तो यहां पर उन्होंने यतीन्द्र मिश्र जी ने, लेखक ने जी, उनके मतलब जो उस्ताद बिस्मिल्लाह खां हैं उनके जीवन पर आधारित ये पाठ लिखा है जो कि एक व्यक्ति चित्र है। देखिए नमन करते हैं हम उस्ताद बिस्मिल्लाह खां को, जिन्होंने अपना संपूर्ण जीवन शहनाई को समर्पित किया, जिन्होंने अपना संपूर्ण जीवन संगीत को समर्पित किया, जिन्होंने अपना संपूर्ण जीवन हम सबके मनोरंजन के लिए समर्पित किया, जिन्होंने अपना जीवन पवित्रता के लिए मतलब समर्पित किया। तो यहाँ पर आपने अवश्य देखा होगा, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां की पिक्चर्स देखी होंगी, है ना, और न्यूज़पेपर्स या पत्रिकाओं में फोटो देखी होंगी, कभी-कभी समाचार पत्र या टेलीविजन पर भी न्यूज़ सुनी होंगी, समाचार सुने होंगे। तो उस्ताद बिस्मिल्लाह खां बचपन से ही शहनाई के प्रति बहुत अधिक आ, उनका इंटरेस्ट था। अब कैसे आया इंटरेस्ट? क्योंकि उनके जो दादाजी थे, जो उनके नानू जान थे, जो उनके मामू जान थे, वे भी शहनाई बजाते थे। कहते हैं ना, परिवार का जो माहौल रहता है उसी आधार पर बच्चे पर भी प्रभाव पड़ता है, है ना। जैसा माहौल होगा, जिस तरह का परिवार में परिवेश होगा, उसी तरह का तो बच्चे का व्यवहार निर्मित होगा। तो एक बच्चे के चरित्र निर्माण में परिवार की सबसे अहम भूमिका होती है। तभी तो कहा जाता है कि माता या मां एक बच्चे की सबसे प्रथम गुरु मानी जाती है। जो कि जैसे देखिए मातृभाषा की हम बात करें तो आपकी बिहारी मातृभाषा होगी, जैसे हमारी हिंदी मातृभाषा है, सबकी बहुत आ, मतलब ज्यादातर लोगों का देखा जाए तो हिंदी मातृभाषा है, बाकी सब अपने अपने आ, प्र, जो है प्रदेश के अकॉर्डिंग मातृभाषा होती है। तो यहाँ पर मातृभाषा मतलब माँ की भाषा जो हमने सबसे पहले सुनी, और मातृभाषा का सम्मान हमें बहुत, मतलब जिस तरह से हम अपनी माँ का सम्मान करते हैं ना, उसी तरह से हमें मातृभाषा का सम्मान करना है, क्योंकि वो भी तो हमारी माँ की ही भाषा है। यहाँ पर बात की जा रही है उस्ताद बिस्मिल्लाह खां के जीवन से संबंधित, तो आप उनके समर्पण भाव को देखिए, उनके लगन को देखिए, और इसी पार्ट में यही बताया है कि छोटे से लेकर जब तक वे बड़े हुए उन्होंने कभी भी शहनाई का अभ्यास करना नहीं छोड़ा। हमेशा बस यही कहते थे अपने खुदा से, पांचों वक्त की नमाज में वे यही कहते थे कि हे खुदा मुझे सुर बख्श देना। जो भी है, जैसे एक उनकी शिष्या थी, वो लुंगी हमेशा लगाए रहते थे, तो उनकी शिष्या ने कहा क्या उस्ताद आप कहीं भी जाते हैं, अवार्ड लेने जाते हैं या पुरस्कार लेने जाते हैं और ये फटी सी लुंगी पहनकर चले जाते हैं। तो पता है उन्होंने क्या कहा था? अरे बेटा ये पुरस्कार मुझे शहनाई पर मिला है, लुंगिया पर नहीं। ठीक है कि वो हमेशा मतलब सादा जीवन, उच्च विचार कह सकते हैं, उस पर आधारित उनका जीवन था और उन्होंने संपूर्ण जीवन में अपने आप को शहनाई के प्रति समर्पित कर दिया था। आज हम जानेंगे उस्ताद बिस्मिल्लाह खां के बचपन से लेकर अंत तक, अंतिम सफर तक कि किस तरह से उन्होंने शहनाई पर अपना जीवन समर्पित किया। ओके, तो मेरे साथ शुरू से लेकर अंत तक आपको भी बने रहना है ताकि आप बहुत बारीकी से, ध्यान से उस्ताद बिस्मिल्लाह खां के जीवन से संबंधित जो भी उनकी मुख्य बातें हैं उनको सुन सकें, समझ सकें, क्योंकि परीक्षाओं में इनसे, इस पार्ट से रिलेटेड प्रश्न आते ही आते हैं। ठीक है, चलो तो शुरू करें, नमन करते हैं हम। <clears throat> देखिए बात कब की है, सन 1916 से 1922, 17, 18, 19, 20, 21, 22, ठीक है, मतलब सन 1916 से 1922 के आसपास की काशी, काशी में रहते थे वे। पंचगंगा घाट स्थित बालाजी विश्वनाथ मंदिर की ड्योढ़ी, ड्योढ़ी समझते हो आप, प्रवेश द्वार, जैसे दहलीज होती है ना, है ना, ठीक है, उसी का ड्योढ़ी का नौबतखाना। नौबतखाना मतलब जहां पर बैठकर ड्योढ़ी, दहलीज और प्रवेश द्वार रहता है, मेन गेट जो रहता है जहां से एंट्री की जाती है, उसकी ड्योढ़ी मतलब दहलीज, और उसका नौबतखाना जहां पर बैठकर उस्ताद बिस्मिल्लाह खां शहनाई बजाते थे। और नौबत खाने से निकलने वाली मंगल ध्वनि, देखिए क्या क्या बताया है। पंचगंगा घाट स्थित बालाजी विश्वनाथ मंदिर की ड्योढ़ी, मंदिर पर बजाते थे, ड्योढ़ी का नौबत खाना और नौबत खाने से निकलने वाली मंगल ध्वनि। और अमीरुद्दीन अभी सिर्फ छह साल का है। यहां पर देखिए सन 1916 में उनका जन्म हुआ। किसका? उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का। ठीक है, अभी हम लेखक की बात नहीं कर रहे हैं। लेखक का जन्म कब हुआ? यतीन्द्र मिश्र जी का जन्म कब हुआ? हम्म 1977 में। अब आ गए हैं हम उस्ताद बिस्मिल्लाह खां के जीवन पर, तो इस बात में बिल्कुल आप कंफ्यूज नहीं होंगे। अब चल रहे हैं हम, स्टार्ट कर दिया है हमने उस्ताद बिस्मिल्लाह खां के जीवन के बारे में। तो उनका जन्म हुआ था सन 1916 और ये बात कब की है? 1916 से 1922 के बीच की, जब उस्ताद बिस्मिल्लाह खां महज छह साल के थे। ठीक है, बचपन का नाम था अमीरुद्दीन। क्या नाम था? यदि आपसे पूछा जाए कि उस्ताद बिस्मिल्लाह खां के बचपन का नाम क्या था तो आप बता दीजिएगा अमीरुद्दीन। और बड़े भाई शमशुद्दीन नौ साल के, मतलब इनका नाम था अमीरुद्दीन, उनसे बड़े जो भाई थे उनका नाम था शमशुद्दीन। तीन साल का अंतर था, ये थे छह साल के, वे थे नौ साल के। अमीरुद्दीन को पता नहीं है कि राग किस चिड़िया का नाम है, ठीक है, वे नहीं समझते कि राग, सुर, लय क्या है, क्योंकि छह साल का बच्चा भला क्या जानेगा। और ये लोग हैं जो मामूजान वगैरह, जो बात बात पर भीम पलासी और मुल्तानी करते रहते हैं। अब भीम पलासी और मुल्तानी क्या है बताओ, जल्दी बताओ, भीम पलासी और मुल्तानी क्या है?
भीम पलासी और मुल्तानी क्या है? राग। ओके, अब उन्हें क्या पता कि भाई राग कौन सी चिड़िया का नाम है, राग किसे कहते हैं, लेकिन उनके जो मामू जान है वो हमेशा बात बात पर भीम पलासी और मुल्तानी कहते रहते हैं। क्या वाज़े मतलब हो सकता है इन शब्दों का, इस लिहाज से अभी उम्र नहीं है अमीरुद्दीन की। ना तो वो ये सोचते कि मामू जान ये क्या बात करते हैं भीम पलासी मुल्तानी, क्योंकि छोटे से बच्चे हैं, नन्हे से बच्चे हैं अभी, उन्हें कुछ नहीं पता, बस ये है कि मामू जान जो बजाते हैं वो बड़ा अच्छा लगता है उनको। ओके, जान सके इन भारी शब्दों का वजन कितना होगा। अमीरुद्दीन का जन्म अब देखिए कहाँ हुआ था उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का जन्म? डुमराव। ठीक है, डुमराव बिहार के एक संगीत प्रेमी परिवार में उनका जन्म हुआ। अमीरुद्दीन का जन्म डुमराव बिहार के एक संगीत प्रेमी परिवार में हुआ। पांच छह वर्ष डुमराव में बिताकर वे नाना के घर ननिहाल काशी में आ गए। समझ में आया? काशी में उनके नाना जी हैं और जन्म उनका कहाँ हुआ था? डुमराव गांव में बिहार के। अब पांच छह साल अपने माता पिता के साथ बिताए, उसके बाद वे आ गए थे अपने नाना के घर काशी। याद रखना, शहनाई और डुमराव एक दूसरे के लिए उपयोगी हैं। अब शहनाई और डुमराव क्यों एक दूसरे के लिए उपयोगी हैं भाई? क्या है ऐसा जो डुमराव और शहनाई एक दूसरे के उपयोगी हैं? अब सुनो, ये प्रश्न अवश्य पूछा जाता है कि शहनाई और डुमराव का क्या संबंध है। ध्यान से सुनो। हाँ, तो उनकी अबोध उम्र में अनुभव की स्लेट पर संगीत प्रेरणा की वर्णमाला रसूलन बाई और बतूलन बाई ने उकेरी है। अब ये रसूलन बाई और बचूलन बाई कौन थी? <laughs> ये दो बहनें थी, मतलब उस्ताद बिस्मिल्लाह खां की बहनें नहीं, ये आपस में दोनों बहनें थीं जो संगीत से जुड़ी हुई थी, जो नृत्य की अभ्यास करती रहती थी उनके घर में या उनके वहां पर ठिकाने पर। ठीक है, इसे संगीत शास्त्रांगत सुशिर वाद्यों में गिना जाता है। किसको? शहनाई को। शहनाई को सुशिर वाद्य कहा जाता है। और मैंने जैसा कि अभी बताया था आपको कि सुशिर वाद्य क्या होते हैं, जो फूंक कर बजाए जाते हैं उनको सुशिर वाद्य कहते हैं। अब देश में फूंक कर बजाए जाने वाले वाद्य जैसे जिसमें नाड़ी, नरकट या रीढ़, जो भी फूंक कर बजाए जाते हैं ना, उनमें नाड़ी, नरकट या रीढ़ होती है, को नए बोलते हैं। जो नाड़ी या नरकट या रीढ़ होती है उसको क्या कहते हैं? नए। ठीक है, अब यहां पर लिखा है शहनाई को शाह नाय अर्थात सुशिर वाद्यों में शाह की उपाधि दी गई है। शहनाई को शाह ने अर्थात सुशिर वाद्यों में शाह की उपाधि दी गई है। किसको? हम्म, शहनाई को शाह, मतलब शहंशाह शहनाई। <laughs> ठीक है, शहंशाह शहनाई कौन है? अरे भाई, शाह की उपाधि शहनाई को दी गई है। अब यहां पर दो तीन प्रश्न आते हैं कि सुशिर वाद्य यंत्र किसे कहते हैं? वे वाद्य यंत्र जो फूंक कर बजाए जाते हैं। वाद्य यंत्र, वाद्य यंत्र क्या होता है वो भी आप सुनो ध्यान से। वाद्य, जैसे हम विद्यालय वाला लिखते हैं, वाद्य यंत्र। ओके, वाद्य यंत्र मीन्स म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स। तो सुशिर वाद्य यंत्र उनको कहा जाता है जो फूंक कर बजाए जाते हैं, और शहनाई उनमें शहंशाह की उपाधि की तरह है। आ, सुशिर वाद्य यंत्रों में शहनाई को शाह की उपाधि दी गई है। समझ में आया? ओके, किसकी सहायता से शहनाई को फूका जाता है? नाड़ी या नरकट, जिसको क्या कहते हैं? नए। ओके, तीन प्रश्नों का उत्तर समझ में आया कि सुशिर वाद्य यंत्र किसे कहते हैं? जो फूंक कर बजाए जाते हैं। नरकट या रीड क्या होती है? जिसकी सहायता से शहनाई को फूका जाता है, तो उसको क्या कहते हैं? नए। ओके, सुशिर वाद्य यंत्रों में आ, शाह की उपाधि किसे दी गई है? शहनाई को। तो यहां पर तीनों प्रश्नों के उत्तर मिल गए हैं, तो इन बात को ध्यान रखना आप, ठीक है। शहनाई के इसी मंगल ध्वनि के नायक बिस्मिल्लाह खां साहब 80 बरस से सच्चा सुर मांग रहे हैं। किससे? अपने खुदा से, अपने परवरदिगार से। सच्चे सुर की नेमत। 80 बरस की पांचों वक्त वाली नमाज इसी सुर को पाने की प्रार्थना में खर्च हो जाती है। वो जब भी पांचों वक्त की नमाज अदा करते हैं तो वे हमेशा अपने खुदा से यही कहते हैं कि हे खुदा, मुझे सच्चा सुर बख्श दे। लाखों सजदे इसी एक सच्चे सुर की इबादत में खुदा के आगे झुकते हैं। बिस्मिल्लाह खां और शहनाई के साथ जिस मुस्लिम पर्व का नाम जुड़ा है वह है मुहर्रम। अब ध्यान रखना, मुहर्रम एक पवित्र त्योहार है जो बहुत ही पवित्र माना जाता है, ठीक है। यहां पर बताया है कि शहनाई के साथ मुस्लिम पर्व का नाम जुड़ा है जो कि मुहर्रम है। आठवीं तारीख उनके लिए खास महत्व की है। इस दिन खां साहब खड़े होकर शहनाई बजाते हैं और दाल मंडी में फातमान के करीब आठ किलोमीटर की दूरी तक पैदल रोते हुए नोहा बजाते जाते हैं और गाते जाते हैं। आखिर क्या है मुहर्रम, क्यों इस तरह का आ, इस तरह का मतलब समर्पण भाव दिखाया जाता है, उसकी भी हम अभी चर्चा करने वाले हैं।
देखिए, आपने जैसे हिंदू धर्म में आ, वो दिन होते हैं ना जिनको हम पितृपक्ष कहते हैं, पंद्रह दिनों का वो समय रहता है, वो पीरियड रहता है। कहा जाता है कि इन दिनों में हम कोई नए कार्य नहीं करते हैं, किसी आ, भी दुकान या कोई भी नया सामान हम नहीं खरीदते हैं, नया नया कुछ मंगल कार्य नहीं होते हैं। पितृपक्ष पंद्रह दिन ऐसा माना जाता है हिंदू धर्म के अनुसार कि इन दिनों हमारे पूर्वज उतर कर आते हैं जमीन पर किसी ना किसी इस लोक में, तो हमें उनकी आ, मतलब उनकी आत्मा की शांति के लिए धार्मिक कार्य करवाने चाहिए। ठीक वैसे ही मुस्लिम धर्म या इस्लाम धर्म में मुहर्रम भी बहुत पवित्र त्योहार माना जाता है। यहाँ पर जो फरिश्ते हैं उनको याद किया जाता है। तो ये जो अभी बताया ना कि उनकी जो आठवीं तारीख है, देखो यहां पर लिखा है ना, बिस्मिल्लाह खां और शहनाई के साथ जिस मुस्लिम पर्व का नाम जुड़ा है वह मुहर्रम है। आठवीं तारीख उनके लिए खास महत्व की होती है। आठवीं तारीख उर्दू कैलेंडर के अनुसार, अंग्रेजी कैलेंडर के अनुसार नहीं कि जनवरी फरवरी या मार्च अप्रैल जो भी है, नहीं, उर्दू कैलेंडर के अनुसार आठवीं तारीख बहुत खास मानी जाती है और इस दिन खान साहब खड़े होकर शहनाई बजाते हैं। अपने फरिश्तों को याद किया जाता है, अपने पूर्वजों को याद किया जाता है और उनकी आत्मा की शांति के लिए ऐसा ही होगा, है ना। और आप अपने अपने सजेशंस भी लिखना कि इनकी आत्मा की शांति के लिए बहुत सारे कार्य किए जाते हैं, बहुत सारे, जैसे आ, कोड़े बरसाए जाते हैं खुद के ऊपर, खुद को मारा जाता है, पीटा जाता है, कष्ट दिया जाता है, ठीक है। और साथ ही साथ यहां लिखा है कि उस दिन खान साहब खड़े होकर शहनाई बजाते हैं। दाल मंडी में फातमान के करीब आठ किलोमीटर की दूरी तक पैदल रोते हुए नोहा बजाते जाते हैं। आठ किलोमीटर पैदल चले जाते हैं रोते हुए, आंखों से अनगढ़ आंसू टपकते जाते हैं और पूरे समर्पण भाव के साथ नोहा बजाते चले जाते हैं। कोई ऐसा खुशी वाला काम नहीं होता है, ठीक है। तो बचपन की दिनों की याद में वे पक्का महाल की कुलसुम हलवाइन की कचौड़ी वाली दुकान व गीता वाली और सुलोचना को भी याद करते हैं। यहां पर यह बताया है कि देखिए, सबसे पहले उनका जन्म कहाँ हुआ? बिहार के डुमराव गांव में। याद रखना, कहाँ जन्म हुआ था? बिहार में डुमराव गांव में। उसके बाद वे पांच छह वर्ष की जब आयु के थे तो वे आ गए अपने ननिहाल, कहाँ? काशी में, ठीक है। फिर वहां पर जो नाना नानू जान थे और उनके मामू जान थे, वे शहनाई बजाते थे, संगीत प्रेमी परिवार था, तो वहीं से उनको शहनाई के प्रति रुचि उत्पन्न हुई।
उसके बाद ये भी बताया है कि उनका जो संगीत के प्रति रुझान है, परिवार भी वैसा ही है, मामू जान नानू जान सब शहनाई बजाते हैं और साथ ही साथ जिस गली से वो गुजरते थे, आना जाना रहता था, वहां दो बहनें रहती थी। कौन कौन? रसूलन बाई और बतूलन बाई। वे गायिका बहनें थी, तो कभी गाती थी, कभी ठुमरी, तो कभी ये। तो जब भी, क्या नाम था बताओ, बचपन का नाम बताओ, जल्दी बताओ। हम्म, अमीरुद्दीन। जब भी वहां से अमीरुद्दीन गुजरता था तो उन दोनों बहनों का संगीत सुनकर बहुत मोहित हो जाता था। तो घर में भी वही माहौल, मोहल्ले में भी वही माहौल। अब देखो बचपन की बात सुनो, उनको फिल्म देखने का भी शौक था और उनकी एक फेवरेट हीरोइन थी। कौन? देखो बचपन के दिनों की याद में वे पक्का महाल की कलसुम हलवाइन की कचौड़ी वाली दुकान और गीता बाली और सुलोचना को याद करते हैं। ठीक है, यहाँ तो एक कचौड़ी की जो बनाते थे ना, शुद्ध घी की कचौरियां तली जाती थी, उसमें कुलसुम हलवाइन, हलवाइन जानते हो ना, हलवाई जो ये सब बनाते हैं पकवान। उसके बाद गीता बाली और सुलोचना जो अभिनय अभिनेत्रियां थी उनको ज्यादा याद करते हैं। सुलोचना उनकी पसंदीदा हीरोइन थी। जब भी सुलोचना की मूवी लगती थी वे जरूर जाते थे, अपने मामू जान से पैसे लेना, नानू जान से पैसे लेना, सबसे पैसे इकट्ठे करके सुलोचना की तो फिल्म देखनी ही देखनी है बालक को। नाम अमीरुद्दीन। अपने मजहब के प्रति अत्यधिक समर्पित उस्ताद बिस्मिल्लाह खां की श्रद्धा काशी विश्वनाथ जी के प्रति भी अपार है। अब यहां पर आप देखिए कि बिस्मिल्लाह खां, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां की श्रद्धा काशी विश्वनाथ जी के प्रति भी अपार है। समझ में आया कि यहां पर धार्मिक भेदभाव को एकदम खंडित किया गया है या धार्मिक आडंबर उनका खंडन किया है। वे दोनों धर्मों को एक समान मानते थे। काशी विश्वनाथ मंदिर जहां पर बैठकर शहनाई बजाते थे, काशी विश्वनाथ मंदिर के प्रति भी उनके हृदय में अपार श्रद्धा थी। जिस तरह से वे हमेशा अपने खुदा से नेमत या प्रार्थना करते थे और पांचों वक्त की नमाज के समय वे यही कहते थे कि हे खुदा मुझे सुर बख्श दे, उसी तरह से काशी विश्वनाथ मंदिर में भी अपार श्रद्धा थी उनके मन में। वे जब भी काशी से बाहर जाते रहते तब विश्वनाथ एवं बालाजी मंदिर की दिशा की ओर मुंह करके ही बैठते। थोड़ी देर ही सही मगर उसी ओर शहनाई का प्याला घुमा दिया जाता और भीतर की आस्था रीढ़ के माध्यम से बजती है। अब देखो, जहां कहीं भी वे शहनाई बजाने जाते थे, क्योंकि वे तो बहुत प्रसिद्ध हो गए थे, उनको बहुत बड़े बड़े प्रोग्राम मिलते थे, आमंत्रित किया जाता था, निमंत्रित किया जाता था। तो वे जहां भी जाते थे, उनकी श्रद्धा देखिए काशी विश्वनाथ और बालाजी मंदिर के प्रति। वो जहां भी जाते थे काशी विश्वनाथ जी की मंदिर की तरफ शहनाई बजाते थे, बालाजी मंदिर की तरफ मुंह करके शहनाई बजाते थे। उनकी ये समर्पण भावना थी, ये श्रद्धा थी। ठीक है। <clears throat> काशी संस्कृति की पाठशाला है, शास्त्रों में आनंद कानन के नाम से प्रतिष्ठित है। काशी में कलाधर हनुमान व नृत्य विश्वनाथ हैं। काशी में बिस्मिल्लाह खां है। अब देखो काशी क्या है, काशी एक प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है, ठीक है। काशी में कलाधर हनुमान बालाजी, ठीक है, बालाजी मंदिर है। साथ ही साथ विश्वनाथ, नृत्य विश्वनाथ, काशी में बिस्मिल्लाह खां भी हैं। तो ये जो है सारी बातें कि काशी आखिर क्यों प्रसिद्ध है, वहां कलाधर हनुमान है, नृत्य विश्वनाथ हैं और उस्ताद बिस्मिल्लाह खां हैं। काशी में हजारों सालों का इतिहास है, जिसमें पंडित कंठे महाराज हैं, बड़े रामदास जी हैं, मौजुद्दीन खां हैं। वे व इन रसिकों से उपकृत होने वाला अपार जन समूह है। उस समय की यदि बात की जाए 1916 से 2006 तक, ठीक है, धीरे धीरे परिवर्तन आता गया, परिवर्तन आता गया। उस्ताद बिस्मिल्लाह खान ने अपने अनुभवों को भी साझा किया है कि बचपन में कितने अच्छे तरीके से सब मिलजुल कर रहते थे, लेकिन क्या पता क्या परिवर्तन आया कि धार्मिक भेदभाव के चलते लोगों में एक दीवार से खींचने लगी, तो वो उनको व्यथित करता था। यहाँ पर चाहे वो मस्जिद हो या मंदिर हो, उनके मन में अपार श्रद्धा थी। अब साथ ही साथ उन्होंने ये भी बताया है कि यहाँ पर क्या है, हनुमान जी का मंदिर है, नृत्य विश्वनाथ है, बिस्मिल्लाह खां है, पंडित कंठे महाराज हैं, बड़े रामदास जी हैं, मौजुद्दीन खां हैं और इन रसिकों से उपकृत होने वाला अपार जन समूह है। ठीक है, अब तो आपको भारत रत्न भी मिल चुका है। अब एक बार उनकी शिष्या ने क्या कहा, उनकी शिष्या ने कहा कि अब तो आपको भारत रत्न भी मिल चुका है, ये फटी तहमद, तहमद मीन्स लुंगी, तहमद का अर्थ होता है लुंगी, ओके। एक बार उनकी शिष्या ने कहा कि अब तो आपको भारत रत्न भी मिल चुका है, फिर ये ऐसी फटी हुई तहमद क्यों पहनते आप, फटी हुई तहमद ना पहने, <laughs> अच्छा नहीं लगता, जब भी कोई आता है आप इसी फटी तहमद में सबसे मिलते हैं। तो खां साहब मुस्कुराकर लाड़ से बोले, धत पगली, ई भारत रत्न हमको शहनैया पे मिला है, लुंगिया पे नहीं। <laughs> ठीक है, उनकी शिष्या ने एक बार उनको टोका कि आपको भारत रत्न मिल चुका है, कोई भी आपसे भेंट करने आता है आप इसी फटी लुंगी में उससे मिलने लगते हैं, कपड़े चेंज कर लिया करिए। तो उन्होंने बोला धत पगली, ये पुरस्कार है ना, तो <laughs> उन्होंने बोला कि ई भारत रत्न हमको शहनाइया पे मिला है, लुंगिया पे नहीं। तो यहां पर क्या आ, मतलब क्या झलकता है, यहां पर उनकी सादगी, सादा जीवन उच्च विचार पूर्ण रूप से प्रदर्शित होता है कि अपने जीवन में वे किस तरह से समर्पण भाव के साथ अपना काम करते थे और कभी भी उन्होंने दिखावा नहीं किया। 90 वर्ष की भरी पूरी आयु में 21 अगस्त 2006 को संगीत रसिकों की हार्दिक सभा से हमेशा के लिए हुए विदा खां साहब। 90 बरस, और इस 90 बरस में उन्होंने हमेशा 80 बरस तक, क्योंकि छोटे से थे, 6 साल की उम्र में ही उनको वो पारिवारिक माहौल मिला जिसमें शहनाई के प्रति उनके मन में लगन, श्रद्धा और समर्पण भाव जागा और 90 वर्ष की आयु में वो इस दुनिया से अलविदा हो गए। परंतु उन्होंने अपनी 80 बरस की सुर साधना में यही प्रार्थना की कि हे खुदा, मेरे सुर में वो तासीर देना कि सुनने वालों की आंखों से अनगढ़ आंसू बहने लगे, सीधा दिल तक पहुंचना चाहिए। और ऐसा ही हुआ। आज उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का नाम बड़े ही सम्मान से लिया जाता है और ना केवल भारत में बल्कि संपूर्ण विश्व में उनका नाम छाया हुआ है। तो जो व्यक्ति अपनी समर्पण भावना से कार्य करते हैं, या हम हर कोई, जैसे आप विद्यार्थी हैं, मैं टीचर हूं, और हर एक फील्ड अलग-अलग जो भी क्षेत्र हैं, सब अपने अपने कार्य को यदि इसी लगन, श्रद्धा, प्रेम, इंटरेस्ट, रुचि, रोचकता के आधार पर करेंगे तो काम तो सही होगा ही होगा। बस ये नहीं कि टाल दिया, ये नहीं कि किसी ने कहा इसलिए हमें ये काम करना है, दिल से दिल तक, अर्थात जब हम दिल से कोई काम करेंगे ना तो वो सीधा दिल तक पहुंचेगा। अर्थात जैसे यदि मेरा रुझान, मेरा इंटरेस्ट टीचिंग में है, पढ़ाने में है, ऑफ कोर्स है, क्योंकि मैं बचपन से बस यही कहती थी कि मुझे तो टीचर बनना है, <laughs> टीचर बनना है, मैं तो पढ़ाऊंगी, मास्टर नहीं बनूंगी, तो यही हुआ, ठीक है। तो यहां पर जब भी मैं कोशिश यही करती हूं कि हे प्रभु, हे मां सरस्वती, मुझे इतनी दक्षता प्रदान करना, मुझे इतना मतलब अपनी कृपा में रखना कि मैं हमेशा अपने विद्यार्थियों को सही शिक्षा प्रदान कर सकूं और उनके हृदय तक मेरी बातों को पहुंचा सकूं। तो यहां मैं आपसे एक प्रश्न करना चाहूंगी कि जो भी आपको मैं पढ़ा रही हूं, क्या वो आपको समझ आता है? क्या उसमें आपको कोई कठिनाई तो नहीं होती है? यदि होती है तो अपने कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना, मैं उसका उत्तर भी दूंगी और जो भी आपके सुझाव होंगे उनमें मैं सुधार करने का पूरा पूरा प्रयास भी करूंगी, क्योंकि I am learner. हम सीखते हैं, जीवन पर्यंत हम सीखते रहते हैं, सीखना कभी नहीं थमता है। We all are learners, ठीक है। हमें हमेशा सीखते रहना चाहिए और हम सीखते रहते हैं तो हमें ही निखार आता है। ये हम कभी नहीं कह सकते कि मुझे तो आता है, <laughs> नहीं, सब कुछ तो किसी को नहीं आता है, कुछ ना कुछ तो रह ही जाता है, क्योंकि ये जो दुनिया है, ये जो ज्ञान है, वो तो हाँ, था सागर की भांति है, कहाँ आदि कहाँ उसका अंत है किसी को नहीं पता। तभी तो 90 बरस का जीवन जिया उस्ताद बिस्मिल्लाह खान ने और उसमें से 80 बरस पूर्ण रूप से उन्होंने रियाज किया, प्रैक्टिस की। बात करें संगीत साम्राज्ञी लता मंगेशकर जी की, उन्होंने भी अपना जीवन बहुत लंबा जिया, ठीक है। और यहां पर जब जब कभी भी उनके गीत संगीत की बात आती है तो वे हमेशा रियाज करती थी। यूं नहीं कि किसी ने भी कहा और गा दिया। अब ये बात अलग है कि कोई अचानक से कह रहा है गाइए तो वो गा देती थी, लेकिन सुर में वो समर्पण भाव, वो तासीर, वो एक हिचक, थोड़ी सी हिचक, थोड़ा सा डर होना जरूरी है कि मुझे अच्छा करना है, हे मां मेरा साथ देना, ठीक है। तो यहां पर बहुत सी बातें ऐसी हैं जो हम दिल से एकदम पूरे भावना प्रधान होकर अपने कार्य को करेंगे तो वो सफल होकर ही रहेगा। सो प्लीज डियर स्टूडेंट्स, हमेशा याद रखना कि अपने हर एक कार्य में समर्पण भाव लाना और अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग अपने कार्य को करना। ओके, आशा करती हूं आपने उस्ताद बिस्मिल्लाह खान के जीवन से संबंधित इस पाठ को सुना, समझा। और यदि मैं आपसे पूछूं कि अमीरुद्दीन कौन थे, ओके, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान के बचपन का नाम अमीरुद्दीन था। सुशिर वाद्य यंत्र किसे कहते हैं? जिन वाद्य यंत्रों को फूंक कर बजाया जाता है उनको सुशिर वाद्य यंत्र कहते हैं। सुशिर वाद्य यंत्रों में शाह की उपाधि किसे दी गई? शहनाई को। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां खुदा से क्या मांगते थे? सच्चे सुर की नेमत। तो इसी तरह से हम हर एक चैप्टर को पढ़ते रहेंगे, मैं समझाती रहूंगी और मैग्नेट ब्रेन्स के माध्यम से आपकी हर एक समस्या का समाधान भी होता रहेगा। क्योंकि आपको पता है ना, कक्षा सातवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन के साथ साथ सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी आपके फेवरेट चैनल द्वारा आपके लिए प्रोवाइड किए जाते हैं। जैसे आपको देखना है, मान लो हिंदी का कोई चैप्टर देखना है या फिर आपको पाठ्यक्रम देखना है, तो just type Magnet Brains Hindi. Okay, Hindi अर्थ मतलब इसमें आप हिंदी मीडियम देखेंगे तो Magnet Brains Hindi class tenth Hindi Godhuli पाठ कौन सा, यदि आपको पाठ यही देखना है ग्यारह तो naubatkhane mein ibadat. यदि आपको आप चाहते हैं कि हमें पहले पाठ्यक्रम देख लेना चाहिए, बहुत सही, तो पाठ्यक्रम को क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप पाठ्यक्रम क्लिक करेंगे, लाली मैडम विषय सूची के साथ उपस्थित हो जाएंगी। उसमें आपको दोनों पाठ्य पुस्तिकाएं जैसे गोधूलि और वर्णिका के बारे में संपूर्ण इंट्रोडक्शन दिया जाएगा कि कितने चैप्टर्स हैं गद्य खंड में, काव्य खंड में, वर्णिका में कितने चैप्टर्स हैं, उन सब की जानकारी दी जाएगी, कौन लेखक है, कौन कवि है, और शॉर्ट इंट्रोडक्शन कि इस पार्ट में आप क्या पढ़ेंगे। तो ध्यानपूर्वक इसको देखिएगा। जब आप ध्यानपूर्वक देखेंगे ना तो समझने के साथ साथ आपको पसंद भी जरूर आएगा। तो लाइक जरूर करना है, ओके, करेंगे ना लाइक, और सब्सक्राइब करना है ताकि हर एक विषय के जब भी वीडियोस अपलोड हो तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए और आप उन वीडियोस का लाभ उठा सकें। मैंने कहा ना कि कोई टाइम लिमिटेशंस नहीं है, ये नहीं कि दो घंटे आप देख सकते हैं या सुबह देख सकते हैं, रात में देख सकते हैं, दोपहर, चौबीस घंटे ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आप मैग्नेट ब्रेन्स का लाभ उठा सकते हैं।
सो, अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि सभी जो आपके फ्रेंड्स हैं, जो आपके परिचित हैं, जो आपके रिलेटिव्स हैं, सभी स्टूडेंट्स जो कि आगे की पढ़ाई एकदम बेस्ट तरीके से करना चाहते हैं, वो भी विदाउट एनी कॉस्ट, तो वो मैग्नेट ब्रेन्स पर जुड़े रहें। ओके, चलो तो मिलते हैं Next Video में। स्वस्थ रहना, खुश रहना। Bye bye, thank you so much.